तो क्या आपके पास भी एक gaming PC है या फिर एक नॉर्मल PC है और आप उसके अंदर WiFi से इंटरनेट को चलाना चाहते हैं, पर प्रॉब्लम यह है कि आपके PC के अंदर WiFi नहीं है, तो उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है यहाँ पर TP link का 300 Mbps का ये mini wireless and USB adapter या फिर कहें आप dongle. तो दोस्तों ये डिवाइस बेसिकली क्या करता है, जैसे मेरे PC के अंदर जो है और WiFi की सुविधा नहीं है तो मेरे घर में WiFi लगा है, तो मैं अगर इस dongle को अपने PC में लगा देता हूँ तो मेरे जो PC है उसके अंदर भी WiFi आ जाता है। दोस्तों इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का काम ये dongle करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की पैकिंग आती है। अगर प्राइसिंग की अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के समथिंग आपको ये dongle देखने को मिल जाता है। डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट भी आते हैं, तो आप चाहें तो वो भी खरीद सकते हैं, पर आपको रिकमेंड करूँगा कि ये वाला जो है थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हर जगह TP link की ब्रांडिंग की गई है। तो चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं खूनी खंजर की मदद लेते हुए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। ओके, तो यहाँ पे हमने इसको अनरैप कर लिया है और यहाँ पे चलिए इसको निकालते हैं जल्दी से बाहर। ओके, तो ऊपर से हमें इस तरीके से खोलना होगा। दोस्तों ये अच्छी चीज़ है कि आपके पास होनी ही चाहिए। अगर आप एक PC ऑन करते हैं कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है WiFi की आपको। तो काफ़ी छोटा सा है तो ज़्यादा आपको इसको लगाने में कोई स्पेस भी नहीं घेरता है। कुछ पेपर वर्क आपको मिल जाता है तो आप पढ़ लेना कि कैसे सेटअप करना है। वैसे बता दूं कि बहुत ज़्यादा ईजी है, तो कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। एक डिस्क मिल जाती है साथ में आपको। वैसे ये प्लग एंड प्ले डिवाइस है तो आपको इसे इंस्टॉल करने की कोई इतनी ज़्यादा नीड नहीं रहेगी। अगर करना भी चाहते हैं तो नेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो dongle है वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है और 300 Mbps जो है नेट को जो सपोर्ट करता है और कुछ इस तरीके का दिखता है ब्लैक कलर का। क्वालिटी वाइज देखा जाए तो काफ़ी छोटा सा है, ठीक है। क्वालिटी प्लास्टिक का जो मटेरियल है वो क्वालिटी ठीक है। इसके अलावा कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है इसमें जो कि मैं आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करूँ। बताने वाली। एक छोटा सा बटन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और पीछे से जो इसकी लुक है वो कुछ इस तरीके की दिखती है। और TP link की जो यहाँ पर ब्रांडिंग है वो यहाँ पर की हुई है। इसको हम खोल लेते हैं तो यहाँ से यूएसबी हमें देखने को मिल जाती है। इसे लगाना होगा हमें अपने PC के अंदर और जैसे आप इसको लगाते हैं तो ये प्लग एंड प्ले डिवाइस है जैसे मैंने आपको बताया। तो आप अपने WiFi को डायरेक्टली जो वहाँ पर नीचे आइकन आ जाएगा तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं WiFi से और आपका जो इंटरनेट है वो चलना शुरू हो जाएगा। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ हम अपने PC के अंदर इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये ये USB 2.0 को सपोर्ट करता है तो मैं उसी में इसको लगा रहा हूँ। वैसे आप 3.0 में भी चाहे लगा सकते हैं। लाइटिंग यहाँ पे ग्रीन कलर की थोड़ी सी आ जाती है, कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं स्पीड दिखा देता हूँ कि कैसी स्पीड आ रही है। जो मेरा इंटरनेट है जहाँ पर लगा हुआ है उसकी जो नॉर्मली स्पीड रहती है वो 30 टू फिफ्टी, फिफ्टी एम बी पी के आसपास रहती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 35, 34 समथिंग समथिंग कुछ यहाँ पे जो स्पीड है मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो ऑलमोस्ट जो है काफ़ी अच्छे तरीके से ये काम कर रहा है। अब यहाँ पे अपलोडिंग की हम स्पीड देख लेते हैं तो वो भी काफ़ी जो अच्छी स्पीड है मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो पहले अगर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको लैन ही लगाना ज़रूरी है, आजकल बहुत सारे ऑप्शंस ऑलरेडी मार्केट में आ चुके हैं।
जिनकी मदद से आप अपने WiFi की मदद से ही अपने pc में जो है इंटरनेट को चला सकते हैं। आप गेम्स खेल रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है। कई बार ये चीज़ मैंने पहले वाले मॉडल में देखी थी कि हम जब gaming करते थे तो लैगिंग हो जाती थी या फिर ये छोड़ देता था इंटरनेट को। तो फिलहाल यहाँ पर ऐसा मुझे देखने को नहीं मिला। तो ऑल ओवर मैं तो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ इस डिवाइस से। अगर आप इसे बाई करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर आप इसको बाय भी कर सकते हैं। तो खैर आप इस डिवाइस के बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो खैर आज की वीडियो खैर यहीं तक थी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, इस तरह के और वीडियोस के लिए शेयर करें। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। तो फिर जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में और तब तक के लिए take care and bye bye.